Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So आज डिस्कस करेंगे about some stocks for fourth of May 2023। This video is only for education purpose. यहाँ पर मेरा टेलीग्राम लिंक गिवन है आपको, सो आप इसे ज्वाइन कर लें for market update. And WhatsApp number given है। व्हाट्सअप नंबर ओनली इसलिए गिवन है कि अगर कोई स्ट्रेटजी में आपको डिस्कशन करना है तो आप डिस्कस कर सकते हैं, अदरवाइज़ कोई कमेंट है वीडियो के रिगार्डिंग तो आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। H D F C bank की फर्स्ट ऑफ ऑल बात कर लेते हैं। H D F C bank ने कल बियरिश कैंडल बनाई थी, आज एक बुलिश कैंडल बनाई है ना। बेस्ट पार्ट ये है H D F C bank का कि जो क्लोजिंग प्राइस है, अगर आप लाइन चार्ट में कन्वर्ट करेंगे तो क्लोजिंग प्राइस जो भी है मार्केट के पिछले काफ़ी दिनों से, उसमें एक हाईएस्ट क्लोजिंग इसने दी है H D F C bank ने। सो अब नेक्स्ट क्या है, या तो ये फेल हो जाएगा या ये कंटिन्यू चलेगा। तो लेवल के अकॉर्डिंग हमें ट्रेड करना है। अगर 1698 के ऊपर सर्वाइव करता है market H D F C bank तो हम सेवनटीन ट्वेल्व का फर्स्ट टारगेट एंड 1722 का सेकंड टारगेट के लिए बाय कर सकते हैं। एंड इसमें Stoploss क्या लेके चलेंगे, सो Stoploss इसमें 1685 का Stoploss आप लेके चलेंगे और ये हार्ड Stoploss होगा। बट अगर 1692 का Stoploss आपका सॉफ्ट Stoploss होगा। अगर हम बात करें और सेलिंग कहाँ करनी है, तो अगर ये रेड लाइन के नीचे आके सर्वाइव करता है, यहाँ कहीं सर्वाइव करता है, तो हम सेल कर सकते हैं for the target of 1681 and second target हमारा होगा 1670। तो 1691 के नीचे सेल कर सकते हैं for the target of 1681 and 1671, ठीक है। एंड uh, यहाँ पर एसएल क्या लेके चलेंगे, तो यहाँ पर एसएल आपका 1694 होगा, ठीक है, 1694। बट फर्स्ट कैंडल में मत करना, फर्स्ट कैंडल में Stoploss हिट हो जाता है ना, तो आपको 945 के बाद एंट्री लेनी है और थोड़ा देखना है कि हाँ यार मार्केट उसको एज अ रेजिस्टेंस फेस करेगा इस रेड लाइन को, तभी हमें बियरिश या फिर हमें सेलिंग साइड में एंट्री लेनी है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें so that is Axis bank. Axis bank में क्या है, एक्सिस बैंक में कल भी हमने डिस्कस किया था, छोटी कैंडल थी, इनसाइड कैंडल थी, तो हाई एंड लो मार्क कर लिए थे, एंड लो के नीचे सेल था, हाई के ऊपर बाय था। तो आज इसने हमें अपॉर्चुनिटी दी, लो के नीचे हमने सेल किया, ठीक है। इवन ये लो के नीचे ही ओपन हुआ, थोड़ा सा ऊपर गया एंड फिर उसके बाद इसमें बेरिशनेस शो हुई, है ना। तो अब क्या है, आज भी इसने छोटी कैंडल बनाई है और इसका जो लो है, आज की कैंडल का लो, वो दो दिन पहले जो कैंडल थी उसके लो के इक्वल ही। तो अब नेक्स्ट क्या है कि ये अगर 866 इसके ऊपर सर्वाइव करता है तो हम बाय कर सकते हैं for the target of 876 and 885। ये दो टारगेट हमारे अपवर्ड साइड रहेंगे। एंड एस एल क्या लेके चलना है, तो 859 का एस एल इसमें बनेगा आपका। एंड अगर मार्केट 854 के नीचे सर्वाइव करता है, यहाँ कहीं सर्वाइव करता है थोड़ी देर, और कोई बेरिश मूवमेंट देता है, यानी अगर 15 मिनट की दो कैंडल इसके इसे एज रेजिस्टेंस लेती हैं और कुछ बेरिश कैंडल बनती है तो हम सेल कर सकते हैं for the target of 845 and 837। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें इसमें एसएल क्या लेके चलना है, सेलिंग साइड, तो सेलिंग साइड आपका एसएल बनेगा 860 का। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें so that is our S B I. S B I ने भी एक अपर रेंज पे इसमें भी सेलिंग प्रेशर जनरेट हुआ है, बट इसका selling pressure due to Adani का जो रिजल्ट आने वाला है कल, और अडानी में आज प्रॉफिट बुकिंग हुई है, 4% प्रॉफिट बुकिंग हुई है, तो उसकी वजह से यहाँ सेलिंग प्रेशर बना है। मैंने कई बार बोला है कि एस बी आई अडानी को काफ़ी डेप्थ दिया है इसने, तो ये अडानी के रेस्पेक्ट में मूवमेंट देगा, है ना। तो अब क्या है नेक्स्ट, इस जब तक ये ग्रीन कैंडल के लो को ब्रेक नहीं करता तब तक हम वन साइडेड बियरिश नहीं हो सकते ना। तो अब कल रिजल्ट आने के बाद इसमें मूवमेंट स्टार्ट होगा। अगर अडानी में बाइंग आती है तो इस एस बी आई में भी आपको बाइंग दिखेगी, है ना। अब बात कर लेते हैं लेवल की, तो 567 के नीचे, यानी इस रेड लाइन के नीचे देखो ये एक रेंज है, इसके नीचे काफ़ी दिनों यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया था, यहाँ रेजिस्टेंस फेस किया था, यहाँ रेजिस्टेंस फेस किया, ब्रेकआउट दिया, एंड इसके ऊपर जाने के बाद यहाँ सपोर्ट फेस किया था, यहाँ पे भी एक दिन सपोर्ट फेस किया। ये कोई रेंज नहीं है ना, ये रेंज नहीं है कि यहाँ पर सर्वाइव करे। तो कल मोस्ट प्रोबेबली ये ब्रेकआउट दे देगा, या तो अपवर्ड डायरेक्शन या डाउनवर्ड डायरेक्शन। 567 के नीचे हम सेल कर सकते हैं for the target of 561 and 556। ये दो टारगेट हमारे डाउनवर्ड साइड होंगे। अच्छा, इसमें जो एसएल आपको लेके चलना है that is 571, 571 का एसएल बनेगा आपका। एंड अगर हम बाइंग की बात करें तो 573 के ऊपर बाय कर सकते हैं for the target of 581 and 587। यहाँ एसएल क्या बनेगा, तो यहाँ पर एसएल जो बनेगा that is your 569, ठीक है, 569 का एसएल आप लेके चलेंगे फॉर बाइंग साइड, यानी 4 पॉइंट का एसएल है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें so that is our Reliance. Reliance ने क्या किया, रिलायंस में आज काफ़ी अच्छी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। हायर लेवल से यहाँ पर हमने बात की थी कि यहाँ पर ये एक इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है, तो अब उस हायर लेवल पे ही ओपन हुआ और वहाँ से फॉल स्टार्ट हुआ और काफ़ी अच्छी कैंडल बनी है बेरिश। अब ये क्या है नेक्स्ट, अगर इस जो आज की क्लोजिंग प्राइस है उसके नीचे ओपन होता है, वहाँ रेजिस्टेंस फेस करता है, तो ये फॉल कंटिन्यू रहेगा, है ना। तो आप 2417 के नीचे अगर यहाँ पर ये रेजिस्टेंस फेस करता है तो 2400 का फर्स्ट टारगेट होगा एंड 2380 का हमारा सेकंड टारगेट होगा, ठीक है। अच्छा, इसमें एसएल क्या लेके चलेंगे, तो एसएल जो रहेगा वो आपका ये ग्रीन कैंडल का हाई रहेगा, है ना, ये ग्रीन कैंडल का हाई रहेगा। तो ये एग्जैक्टली कितना है, ये है आपका 24, ठीक है। तो बट यही है फर्स्ट कैंडल में एंट्री नहीं लेनी है ना। फर्स्ट कैंडल कैंडल में एंट्री लोगे तो उसमें विक्स वगैरह बन जाते हैं एंड वो Stoploss हिट कर लेते हैं। तो हमें 945 के बाद एंट्री लेनी है एंड अगर सर्वाइव करता है तो एंट्री लेना एंड उसके बाद ये एसएल लगा देना है ना। बाइक साइड की बात करें टू फोर टू एट के ऊपर जाता है, यहाँ कहीं जाता है तो वंस अगेन इसमें बाइंग इनिशिएट हो गई और two four four five and two four six two, ठीक है। तो टू फोर टू एट के ऊपर two four four five and two four six two ये दो टारगेट होंगे। आ, इसमें अगर हम बात करें कि एसएल क्या होगा तो इसमें एसएल टू फोर टू थ्री होगा, ठीक है, टू फोर टू थ्री। नेक्स्ट अगर हम बात करें अबाउट TataMotors, तो TataMotors में बुलिश कैंडल बनी है, ठीक है। ये अगर देखें तो हमें एक टाइप से you pattern बन रहा है या फिर ये इसे हम बोल सकते हैं इवनिंग स्टार, ठीक है। तो ये एक बुलिश पैटर्न है। अब इसमें क्या है, अगर 485 के ऊपर जाता है, यानी जो लास्ट डे की क्लोजिंग थी, लास्ट टू डेज़ की क्लोजिंग थी, इसके ऊपर सर्वाइव करता है तो 490 first target and 495 second target होगा, ठीक है। 485 के ऊपर सर्वाइव करता है तो हम जो एसएल लेके चलेंगे that is 482, ठीक है। तीन पॉइंट का एसएल लेंगे, that's it. And अगर फोर एट्टी के नीचे सर्वाइव करता है, इस लेवल के नीचे सर्वाइव करता है, तो ये क्या करेगा, फिर ये इस रेंज में आने की कोशिश करेगा, है ना। तो 475 हमारा फर्स्ट टारगेट एंड 469 हमारा सेकंड टारगेट होगा, ठीक है। ये टारगेट और ये टारगेट और इजीली अचीव हो जाएंगे अगर ये यहाँ रुकता है तो, है ना। एंड, uh, इसमें एसएल क्या लेके चलोगे, तो 480 के नीचे आप 484 का एसएल लेके चलोगे, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें so that is our Adani. Adani में कल रिजल्ट आना है इसका, तो कल का डे इसके लिए इंपॉर्टेंट है। आज ही प्रॉफिट बुकिंग होगी, जो बिग प्लेयर्स हैं उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग की, छोटी मोटी कैंडल है, बड़ी कैंडल थी। अब नेक्स्ट क्या है, अगर जो भी रिजल्ट रहता है और जो रिजल्ट पॉजिटिव रहे नेगेटिव रहे वो नहीं मैटर करता, मार्केट को रिजल्ट एक्सपेक्टेशन से अच्छा है या बुरा है वो मैटर करता है ना। तो अगर यहाँ लेवल पे आता है, 1860 के ऊपर आता है, तो हम बाय कर सकते हैं for the target of 1942 and 2036। बड़े टारगेट हैं, क्यों है, क्योंकि रिजल्ट के बाद इसका मूवमेंट स्टार्ट होगा। अभी ये छोटी छोटी कैंडल अडानी में ये कम ही देखने को मिलता है ना, तो छोटी छोटी कैंडल बन रही थी, बट इसकी अर्निंग रिलीज हो जाएगा तो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि किस डायरेक्शन में, अ, अडानी स्टॉक्स में बाइंग करनी है, सेलिंग करनी है बड़े प्लेयर्स को। तो उस हिसाब से मूवमेंट जो होंगे वो थोड़े शार्प होंगे और बड़े होंगे, है ना। तो, अ, अच्छा, एसएल क्या लेके चलेंगे, तो एसएल आपका 1835 होगा। सेलिंग कहाँ करनी है, सेलिंग देखो एक, एक ये चीज़ भी ध्यान रखना कि यार यहाँ पर एक एम पैटर्न टाइप भी बन रहा है और ये उसकी नेक लाइन है, ये रेड लाइन जो है अपनी वो उसकी नेक लाइन है। तो 1800 के नीचे जाता है, वैसे एग्जैक्टली 1805 है, ठीक है, जीरो फाइव पे भी आप सेल कर सकते हैं, 1805 के नीचे जाता है तो आप 1700 फर्स्ट टारगेट 1700 और सेकंड टारगेट हमारा 1610 होगा। तो ये अगर एम पैटर्न की नेकलाइन ब्रेक होती है तो भी आप सेल कर सकते हैं for the target of 1700 1610 ठीक है। तो अडानी के लिए ये क्लियर ध्यान रखना। बट हाँ, अगर कल दिन में रिजल्ट नहीं आता, शाम को रिजल्ट आता है, तो आप उसको लेके मत चलना, क्योंकि रिजल्ट में क्या होगा किसी को नहीं पता है ना। तो थोड़ा सा इसमें जो भी प्रॉफिट एंड लॉस हो वो कल बुक कर लेना। कल साइड में रहता है, इसी रेंज में रह जाता है, तो हमें नहीं एंट्री करनी। एंड फिर परसों तो रिजल्ट है, तो रिजल्ट में जो भी ब्रेकआउट जिस डायरेक्शन में ब्रेकआउट देगा उस डायरेक्शन में हम एंट्री कर लेंगे ना। रिजल्ट कल ही आना है, हो सकता है थ्री थर्टी से पहले आए या हो सकता है थ्री थर्टी के बाद आए। तो जब भी कंपनी रिलीज़ करेगी उसके रेस्पेक्ट में रहेगा। तो अगर रिजल्ट कल आया तो कल ही ये मूवमेंट होगा, दोनों लेवल याद रखना। एंड कल नहीं आया तो परसों ये मूवमेंट होगा, है ना। So that's for Adani. I hope यहाँ तक क्लियर होगा। और कुछ भी डाउट हैं तो आप कमेंट सेक्शन में दे देना, आई ट्राई के मैं सारे डाउट क्लियर करूँ, है ना। Thank you.